इस वक्त की बड़ी खबर के साथ दिल्ली से खबर, जहाँ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की हाई लेवल बैठक है। आज बैठक में नक्सल प्रभावित राज्यों के सीएम शामिल होंगे। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड के मुख्यमंत्री भी इस बैठक में मौजूद होने हैं, होने वाले हैं। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार के सीएम भी होंगे शामिल। इसके अलावा ओडिशा और महाराष्ट्र के भी सीएम बैठक में शामिल होंगे। गृह सचिव, IB चीफ और अर्धसैनिक बलों के DG भी इस बैठक में शामिल होंगे। राज्यों के CS, DGP और अधिकारियों की भी मौजूदगी रहेगी। नक्सलवाद के खात्मे पर मंथन करेंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में विकास की जानकारी देंगे सीएम। तो छत्तीसगढ़ में जो मुठभेड़ हुई थी बीते दिनों, जिसमें इकतीस नक्सली मारे गए थे और उसके बाद ये बड़ी बैठक होने वाली है जिसमें मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय शिरकत करने वाले हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, तेलंगाना के मुख्यमंत्री भी इसमें शामिल होंगे। गौरव शुक्ला हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव, उनसे जानकारी ले लेंगे और समझेंगे कि क्या कुछ इस बैठक में होने वाला है। गौरव, आज बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक है, खासकर अगर हम छत्तीसगढ़ के लिहाज से बात करें तो जो झड़प हुई थी, मुठभेड़ हुई थी, उसके बाद इकतीस नक्सली मारे गए थे और उसके बाद ये बैठक होनी है। कहीं ना कहीं एक बड़ा टारगेट छत्तीसगढ़ में भी अचीव किया जा रहा है, जिस हिसाब से अमित शाह ने कहा था कि एक साल के भीतर नक्सलवाद को यहाँ पर जड़ से खत्म कर दिया जाएगा। ऐसे में आज की बैठक को लेकर क्या कुछ जानकारी है, कितनी महत्वपूर्ण ये बैठक छत्तीसगढ़ के लिए साबित हो सकती है?
जी बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से हाई लेवल मीटिंग दिल्ली में होनी है, खुद इस बैठक को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जो है उन्होंने बुलाया है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जिस तरीके से दंतेवाड़ा नारायणपुर के बीच में मुठभेड़ हुई थी और इकतीस नक्सलियों को हमारे जवानों ने मार गिराया था, उसके बाद कहीं ना कहीं नक्सली और बैकफुट पर आ गए हैं। दूसरा मौका होगा जब भाजपा की सरकार बनने के बाद इतने बड़ी संख्या में नक्सलियों को हानि हुई होगी और उसी के बाद लगातार जो है नक्सल को लेकर छत्तीसगढ़ की सरकार और छत्तीसगढ़ के जिम्मेदार जो है वो काम करते नजर आ रहे हैं। और यदि हम केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की बात करें तो उन्होंने 2026 तक छत्तीसगढ़ से नक्सल खात्मे की बात कही थी। जो पिछले दिनों उनकी यहाँ पर बैठक हुई थी, उस बैठक में उन्होंने ये बातें कही थी। और उस बैठक में भी यदि हम देखें तो जो नक्सल प्रभावित राज्य है वहाँ के जिम्मेदार मौजूद थे और छत्तीसगढ़ के भी मुख्यमंत्री उस बैठक में जो रायपुर में हुई थी उसमें मौजूद रहे हैं। और आज की बैठक में भी दस राज्यों के मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम, गृह मंत्री, माफ कीजिएगा गृह मंत्री और तमाम अधिकारी, DGP और CS लेवल के अधिकारी जो है वो शामिल होंगे। और छत्तीसगढ़ के नजरिए से यदि हम इस बैठक को देखें तो अहम बैठक इसलिए भी है क्योंकि जिस तरीके से आने वाले समय में मूवमेंट होना है, नक्सलियों को पीछे खदेड़ना है और किस स्ट्रेटेजी के तहत नक्सलियों को आगे आने से रोकना है, उस पर चर्चा होगी। और जो लगातार नक्सल क्षेत्र में विकास के कार्य हो रहे हैं, चाहे हम घर वापसी की बात कर लें या फिर उसके अलावा जो ऐसे क्षेत्र जहां पर कभी पुलिस नहीं पहुंच पाई थी वहां पर पहुंचकर कैंप खोल खोले जा रहे हैं और आम लोगों के साथ साथ अब वहां पुलिस भी आराम से वहां पर पहुंच पा रही है, तो उसकी जानकारी भी यहां पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और डिप्टी सीएम विजय शर्मा के साथ DGP और जो CS है वो देते नजर आएंगे। और कहीं ना कहीं आगे की एक रणनीति बनेगी कि <clears throat> आने वाले समय में किस तरीके से और हमको आगे बढ़ना है और नक्सलों को समाप्त करना है।
बिल्कुल
मुख्यमंत्री विष्णुदेव।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर काफी महत्वपूर्ण ये बैठक होने वाली है और जिस हिसाब से काम हो रहा है छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद को लेकर, यहाँ तो देखिए घर वापसी कराई जा रही है और जो नहीं मान रहे उनको देखिए धूल भी चटाई जा रही है। तो ऐसे में आज की बैठक के बाद ये देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ निर्देश और अमित शाह देते हैं, क्योंकि हर बार वो एक बड़ा मंत्र देते हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि एक अलग ही जोश यहाँ पर हमारी सुरक्षा बलों की टीम में भी आ जाता है और मुख्यमंत्री भी एक अलग ही मोड़ में नजर आते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए और जानकारी के लिए।